एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने maharashtra के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh के खिलाफ में मनी लॉन्ड्रिंग मामले में mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh का दोस्तों बयान दर्ज किया है। parambir singh 3 दिसंबर की सुबह समन के बाद एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के अधिकारियों के सामने पेश हुए। शुक्रवार को एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट mumbai के उप निदेशक की मौजूदगी में मामले के आईओ ने सहायक निदेशक स्तर के अधिकारी से कई घंटों तक पूछताछ की। ED के अधिकारियों के सामने 2 नवंबर को पेश होने के बाद उन्हें ED ने 3 नवंबर को गिरफ्तार किया था। anil deshmukh के खिलाफ में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट द्वारा मामला सीबीआई की एफआईआर के बाद दर्ज किया गया था। इसमें कथित तौर पर कुछ पुलिस अधिकारियों को एक महीने में 100 करोड़ रुपए निकालने के लिए कहा गया था। इसी मामले में दोस्तों एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने पहले देशमुख के पीए और पीएस को गिरफ्तार किया था। इसके साथ ही देशमुख और उनके बेटे ऋषिकेश देशमुख को तलब किया गया था। parambir singh ने देशमुख के खिलाफ sachin vaze और कुछ अन्य mumbai पुलिस अधिकारियों को इसी साल की शुरुआत में 20 मार्च को सीएम uddhav thackeray को लिखे एक पत्र में एक महीने में 100 करोड़ रुपए की जबरन वसूली के जो है आरोप लगाए थे, जिसकी वजह से जो है maharashtra के जो गृह मंत्री थे anil deshmukh, उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था और फिलहाल वो जेल में हैं, क्योंकि parambir singh ही हैं जिन्होंने इस बात का खुलासा किया था कि anil deshmukh maharashtra में के तमाम पब में, बार में, रेस्टोरेंट से वसूली करवाते हैं। उसे लेकर के उन्होंने जो चिट्ठी लिखी थी उसी को लेकर के अब उन्हें पूछताछ के लिए एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने बुलाया था और उन्होंने उनसे पूछा है कि आपने किस बिना पर, किस आधार पर, आपके पास में क्या सबूत है, किसके बेसिस पर आपने जो भी आरोप लगाए थे। लिहाजा कुल मिलाकर उनसे 2.5 से 3 घंटे तक बताई जा रही है कि इंटेरोगेशन चली है और parambir singh ने इस पूछताछ के दौरान में काफी बड़े-बड़े खुलासे भी किए हैं। इसके अलावा दोस्तों जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण खबर है इसके अलावा वो ये भी है कि जो anil deshmukh के वकील हैं, ऋषिकेश देशमुख के वकील हैं, उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से parambir singh की गिरफ्तारी पर रोक लगाई जा सकती है, उन्हें जो है अंतरिम जमानत दी जा सकती है, पुलिस उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकती, तो फिर जो anil deshmukh के बेटे हैं ऋषिकेश देशमुख, जिनके ऊपर गिरफ्तारी की दरअसल तलवार लटक रही है, उन्हें क्यों नहीं जो है संरक्षण दिया जा सकता। parambir singh को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से संरक्षण दिया गया है, उनकी गिरफ्तारी नहीं हो सकती जब तक कि इस मामले में इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तो इसे लेकर के जो anil deshmukh का खेमा है, जो उनके बेटे का खेमा है ऋषिकेश देशमुख का, उन्हें बहुत ही ज्यादा तकलीफ होती हुई दिखाई दे रही है। और बताया यह जा रहा है कि parambir singh ने जो इंटेरोगेशन के दौरान खुलासे किए हैं उससे anil deshmukh की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ने वाली हैं और यह भी पुख्ता साबित होने वाला है कि कैसे maharashtra में लगातार जो है गोरख धंधा चलाया जा रहा था, वसूली रैकेट चलाया जा रहा था। तो जो दोस्तों parambir singh से इंटेरोगेशन की गई और ऋषिकेश देशमुख की जमानत को लेकर जो फड़फड़ाहट दिखाई दे रही है विपक्ष के खेमे में maharashtra में, इसे लेकर के आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।